Hello everyone, welcome to our channel Education Hotspot. So अपने IGNOU MA sociology की सीरीज में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके, अ, अपकमिंग एग्जाम यानी कि जो जनवरी 2022 में आप लोगों के एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। And not only for that exam, ये आपके, अ, जब भी आप लोग ये वीडियो देखेंगे, कोई भी कभी भी सेशन, किसी भी सेशन में I mean आप लोग एग्जाम दे रहे होंगे, तो ये आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो if I से कि ये आपके MSOE के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक की पूरी प्लेलिस्ट मैंने अपलोड कर रखी है, इस वीडियो को भी मैं प्लेलिस्ट में ऐड कर दूंगी। ऑलरेडी 7 और 8 क्वेश्चन वहां पे ऐड है MSOE 1 के, and this is the next topic जो हम बात कर रहे हैं MSOE 1 की। कुछ टॉपिक्स हैं, देखो एक तरीके से इंपॉर्टेंट टॉपिक करने से होता क्या है कि पूरे चैप्टर्स ही कवर हो जाते हैं कि हम, अ, जो है एक पर्टिकुलर, अ, चैप्टर है और चैप्टर में से क्वेश्चन बनता है, तो हम इंपॉर्टेंट टॉपिक जब कर रहे हैं तो हम पूरा पूरा चैप्टर उसमें से क्या कर लेते हैं, कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पे आज जिस टॉपिक की हम लोग बात करेंगे वो हम लोग बात करेंगे Constitutional Framework for Educational Development in India. Important topic है, अलग-अलग तरीके से एग्जाम में पूछा गया है। डायरेक्टली ये भी पूछ सकता है कि एक्सप्लेन करो Constitutional Framework एजुकेशनल डेवलपमेंट का, या फिर वो आपसे पूछ सकता है कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या-क्या इंश्योर करता है या क्या-क्या गारंटी देता है, क्या-क्या सिक्योर करता है regarding the education, education growth और डेवलपमेंट, या फिर कॉन्स्टिट्यूशन के अलग-अलग पार्ट होते हैं। देखो आपको पता है फंडामेंटल राइट होते हैं, directive principle of state policy है। तो डीपी एक, अ, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था डीपीएसपी के बारे में, पूरा कॉन्स्टिट्यूशन नहीं लिखा उन्होंने, लेकिन उन्होंने डीपीएसपी लिख दिया। तो डीपीएसपी ऑल्सो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है। तो अब उसको आंसर को आपको कैसे प्रेजेंट करना है, ये चीज बस हमारे सीखने की हो जाती है। अब बात करते हैं, पहले आप थोड़ा सा बैकग्राउंड रेडी करोगे, एक बेस फॉर्म करोगे, बेसिक चीजें बताओगे। अब 100% एज इट इज लिखोगे या नहीं, देखो डिपेंड करता है। पहली बात तो जितना आप पढ़ के सुन के जा रहे हो वो आपको याद रहता है या नहीं, this is the very first thing. दूसरी चीज कि मैं यहाँ पे आपको 80-90% कंटेंट ऑफ फॉर्मेट तो दे देती हूँ, बट फिर भी 10 15 20% आप लोगों को ढूंढने की जरूरत नहीं है, आप लोगों को बस खुद से एड ऑन करना है और बना के लिखनी है चीजें। सिर्फ वही चीज मैं यहाँ पे छोड़ देती हूँ। बाकी मैं कोशिश करती हूँ कि मैं आपको उस टॉपिक से रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन ही यहाँ पे दे दूँ और इसी को पढ़ के भी आप लोग अगर प्रेजेंट करके आएंगे एग्जाम में तो आप लोग अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो यहाँ पे बात की जाती है पहले एजुकेशन होता क्या है। देखो एजुकेशन अब बेसिक सी बात है, आपको मुझे पता है कि एजुकेशन कितनी इंपॉर्टेंट है, हमारे खुद के लिए भी इंपॉर्टेंट है, एक इंडिविजुअल के ग्रोथ के लिए, एक इंडिविजुअल के डेवलपमेंट के लिए, उसे अच्छा इंसान बनाने के लिए, उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव करने के लिए, उसकी सोचने समझने की क्षमता कैपेसिटी को इंप्रूव करने के लिए, उसकी जीवन शैली यानी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बेटर करने के लिए education is very important. Plus education नहीं होगी तो अवेयरनेस नहीं होगी, अवेयरनेस नहीं होगी तो आप बहुत सारी चीजों का बेनिफिट नहीं ले पाओगे और एक कंट्री के लिए एक अच्छे सिटीजन नहीं बन पाओगे। तो एक नेशन के लिए आप उसके नेशन बिल्डिंग प्रोसेस में, एक नेशन की ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में कंट्रीब्यूट नहीं कर पाओगे। आप एक नेशन के लिए एसेट के बदले उसकी लाइबिलिटी बन के रह जाओगे, उस पर बोझ बन के रह जाओगे। दैट्स वाई ये नेशन के लिए भी जरूरी हो जाता है कि वो ये इंश्योर करके चले कि क्या हो, आपको बेसिक जो, अ, फैसिलिटीज होती हैं, बेसिक जो रिक्वायरमेंट होती है एक इंसान की लाइफ की, वो उसमें उस तक पहुंच सके।
ठीक है, तो एजुकेशन को भी यही रिक्वायरमेंट मान के कॉन्स्टिट्यूशन में ही कुछ प्रोविजन ऐड कर दिए गए, जिसके चलते ये माना गया कि ये गवर्नमेंट की ड्यूटी भी बन जाती है, be it central government state government, that we are not discussing right now. मतलब ये गवर्नमेंट की ड्यूटी बन जाती है कि वो चीज़ आप तक पहुँचे, प्लस पहुँच रही है नहीं पहुँच रही है इसके लिए लीगैलिटी भी होनी चाहिए। अभी नाइन्टी परसेंट लोग इस टाइम पे कोरोना से बचने के लिए मास्क इसलिए नहीं लगा रहे हैं कि उन्हें डर है कोरोना का, ठीक है, right now they are putting the mask because भाई फाइन ना हो जाए, चलान ना हो जाए, ठीक है, नाइन्टी ज़्यादा हो गया, नाइन्टी नहीं रखते, कम रखते हैं, लेकिन स्टिल ऐसी पॉपुलेशन है ना जो मास्क इसलिए लगा रही है कि भाई चलान हो जाएगा, मास्क पहन लो, राइट। हेलमेट लगाना इसलिए नहीं कि एक्सीडेंट हो जाएगा, चलान कर जाएगा, that's why we have to put, मतलब एक्सीडेंट हो गया तो प्रोटेक्शन मिलेगी, नहीं, चलान हो जाएगा, पैसे चले जाएँगे, दैट्स वाई वी आर, या मतलब हम इस रूल्स को फॉलो कर रहे हैं। तो एक लीगल बाउंडेशन सेट करना जरूरी हो जाता है, तभी तो वो इंसान उस रूल्स को सीरियसली लेगा और फॉलो करके चलेगा। तो इसीलिए यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन बहुत सारे प्रोविजंस देता है, एक्ट बनाए गए हैं, ठीक है, तो ये सारी चीजें क्या की गई हैं सो that ये चीजें सीरियसली ली जाएं और सीरियसली अप्लाई की जाएं। इनफ ऑफ द टॉक्स, बहुत सारी बातें सुन ली है, अब प्रॉपर पढ़ना स्टार्ट करते हैं कि क्या-क्या चीजें हैं। Education forms the foundation of any country and its future, बिल्कुल सिंपल सी बात है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी बहुत सारे क्लॉजेज हैं, आर्टिकल हैं जो कि सीधे-सीधे या फिर इनडायरेक्ट तरीके से भी क्या करते हैं, एजुकेशन पे इम्पैक्ट डालते हैं। देखो हम सीधे, मतलब हम लिख रहे हैं कि इक्वालिटी होनी चाहिए, तो इक्वालिटी होनी चाहिए, मैंने कहीं इसमें एजुकेशन की बात अभी फिलहाल नहीं बोली, लेकिन इक्वालिटी होगी इसका मतलब सबको चीजें इक्वल मिलनी चाहिए लोगों को अकॉर्डिंग टू देयर रिक्वायरमेंट। सारे ऐसा नहीं कि fewer section of the people के पास बहुत कुछ पहुँच जाए और बाकी लोगों के पास ना पहुँचे। तो इनडायरेक्टली यहाँ पे भी तो रिसोर्स एलोकेशन की बात की जा रही है ना, तो उसमें भी क्या आता है, एजुकेशन इंक्लूड हो जाता है। तो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उसका एजुकेशन पे बियरिंग होता है। प्रियम्बल भी, जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है वो लोगों की विशेज एंड एस्पिरेशन को शो करता है। मतलब आपको अगर प्रियम्बल याद हो, क्या बात करता है प्रियम्बल, जस्टिस होनी चाहिए, इक्वालिटी होनी चाहिए, लिबर्टी होनी चाहिए, फ्रेटर्निटी होनी चाहिए। तो ये सब चीजें हैं, वो लोग यही तो चाहते हैं कि एक नेशन में ये सब होना चाहिए आइडियली, तो ये सब प्रियम्बल इंश्योर करके चलता है। आप एजुकेशनल एम को अगर फुलफिल करके चलेंगे, बेसिक एजुकेशन लोगों तक पहुंचेगी, तो आपकी नेशन की प्रॉस्पेरिटी होगी, नेशन इंटीग्रेट होके रहेगा, और आप ये जो बेसिक चीजें हैं इंटीग्रेशन और किसकी डेवलपमेंट की, प्रॉस्पेरिटी की, ये सब अचीव कर पाएँगे। अब बात करते हैं क्या-क्या कॉन्स्टिट्यूशन में प्रोविजन है। अब आर्टिकल 45 की बात करते हैं। आर्टिकल 45 जो है वो directive principle of state policy है। लास्ट में थोड़ा सा डीपीएसपी के बारे में भी मैं आपसे बात कर लूँगी एग्जैक्टली क्या होते हैं, बिकॉज अगर सिर्फ डीपीएसपी का क्वेश्चन आएगा ना तो आपको एग्जाम में पहले डीपीएसपी का मीनिंग बताना होगा और फिर इनके आर्टिकल्स को एक्सप्लेन करना होगा। आर्टिकल 45 क्या कहते हैं? The state shall endeavour to provide within the period of 10 year from the commencement of this constitution for free and compulsory education for all the children until they attain the age of 14 year. भाई 14 ईयर तक क्या करनी है? एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। अब इसी को आगे जाके बाद में जाके क्या कर दिया था, सेपरेट एक हमने क्या बना दिया था, फंडामेंटल राइट बना दिया था, ठीक है, दैट विल सी।
यही बात क्या बन गई, हमारी फंडामेंटल राइट बन गई। तो आर्टिकल ट्वेंटी फर्स्ट ए, ट्वेंटी वन ए क्या कहता है, एटी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट 2002 के according state shall provide free and compulsory education to all the children जो कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स तक के हैं। इतनी एजुकेशन, अ, प्रोवाइड करना तो किसका काम है, सरकार का काम है। And to make it a fundamental right, और अब ये क्या बन जाएगा, फंडामेंटल राइट बन जाएगा। और बाद में 2010 में जाके राइट टू एजुकेशन को लेके एक एक्ट आया, एक कानून पास किया गया और उस कानून ने इसको एक लीगल राइट भी क्या कर दिया, बना दिया। तो इसको एक क्या मिल गया, लीगल स्टेटस भी मिल गया। So this is article 45 and article 21 A of the constitution. Now let's move ahead to article जो 46 है, which is again a DPSP. वो क्या बात करता है, दिस इज नॉट डीपीएसपी। देखो जो डीपीएसपी है उसके आगे मैंने डीपीएसपी लिखा है, और क्यों लिखा है डीपीएसपी, क्योंकि अगर अलग से डीपीएसपी को लेके क्वेश्चन पूछता है तो आप क्या प्रेजेंट करोगे। Article 46 state the state shall promote with special care the educational and economic interest of the weaker section of the society. जो आपकी सोसाइटी के वीकर सेक्शन है, मार्जिनलाइज सेक्शन है, भाई उनका इकोनॉमिक स्टेटस के बारे में आपको देख के चलना है और उनका एजुकेशन। तभी तो देखते हो आप गवर्नमेंट बहुत तरह तरह की पॉलिसीज लेके आती है, प्रोग्राम्स लेके आती है, so that till the lowest, uh, बिल्कुल, uh, सिनेरियो में जो पूरी टेबल होती है उसमें जो weaker section of the society है उन तक भी वो चीज पहुँच सके। ठीक है, यहाँ पे पर्टिकुलरली क्या वीकर सेक्शन की बात की, मार्जिनलाइज सेक्शन की बात की, तो particularly S C S T and shall protect them from social injustice, कि उनके साथ इनजस्टिस ना हो, कि उन तक रिसोर्स एलोकेशन प्रॉपरली हो ही नहीं रहा है, and all type of exploitation, ये सारी चीजें हैं। उसके बाद आर्टिकल 29 की बात के, अ, बात की जाए तो 29 1 और 2 दो पार्ट में यहाँ पे डिवाइडेड है। वो क्या कहता है, any section of the citizen residing in the territory of India और any part thereof having a distinct language, जिसकी भाषा अलग है, स्क्रिप्ट कल्चर अलग है अपना खुद का, उनके पास ये राइट है, shall have the right to conserve the same, कि वो उसको बचा के चल सकते हैं। No citizen shall be denied admission into any educational institution maintained by the state. अगर कोई सरकार ने स्कूल खोला हुआ है तो आपको मना नहीं किया जाएगा कि you belong to this religion, you belong to this caste, इसलिए हम आपको एडमिशन नहीं देंगे। और receiving aid out of state fund, और जो स्टेट फंड देते हैं आपको वो उससे वंचित नहीं रखा जाएगा, वो चीज रोकी नहीं जाएगी, on grounds only of religion, race, caste, language और एनी ऑफ देम। ये चीज हुई। प्लस आप देखते हैं कि बहुत सारे अपने स्कूल सुने होंगे कि this school is Sikh minority school, Muslim minority school है, क्रिश्चियन माइनॉरिटी स्कूल है। तो आप लोग जो माइनॉरिटीज में आते हैं, ये सब माइनॉरिटीज में आते हैं ना, रिलीजन, जैनिज्म, बुद्धिज्म की बात की जाए, क्रिश्चियनिटी की बात की जाए, मुस्लिम बात की जाए, तो these comes under the minority in India. ठीक है, ये सब माइनॉरिटी में आ रहे हैं तो इनको अपने इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश करने का राइट है कि आप अपने जो कल्चर है उसको क्या कर सकते हो, प्रमोट कर सकते हो। तो ये चीज पता है। देखो अब जैसे नॉर्मल एक सिख माइनॉरिटी अगर स्कूल होगा तो वहां पे वर्शिप का तरीका, प्रेयर का तरीका लिटिल बिट डिफरेंट होता है, वहां पे उस तरीके की चीजों को वैल्यू दी जाती है। लेकिन वो भी ये है कि वो भी किसी और को ऐसे एडमिशन से क्या नहीं कर सकते, वो कंजर्व कर सकते हैं। प्लस जो आपका गवर्नमेंट है वो किसी को भी किसी भी बेसिस पे एडमिशन देने से मना नहीं कर सकता। ये बात क्लियर क्लियर हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के फंडामेंटल राइट 29 में, आर्टिकल 29 में मेंशन की गई है। तो आर्टिकल 29 is the fundamental right, article 21 is the फंडामेंटल राइट आर्टिकल 45 और 46 की बात की तो वो किसमें इंक्लूडेड थे? वो डीपीएसपी में इंक्लूडेड थे। ये याद करना पड़ेगा, ऑप्शन नहीं है। अगर आर्टिकल याद करके लिख के आप आओगे ना, it is well and good. अगर क्वेश्चन आता है तो दो तीन बार आप पढ़ोगे, बोल बोल के कराम करोगे, भाई अपनी कॉपी उठाओ जहाँ पे भी लिख रहे हो उनको एक रूम से दूसरे रूम में चक्कर लगाओ, तीन बार बोलो और उसके बाद एक बार लिख के देख लो। याद करना ट्रस्ट मी बहुत मुश्किल नहीं रहेगा। Let's move further. Article, article 30 की अगर हम लोग बात करें तो it is also known as the charter of educational right. इसको चार्टर भी बोला जाता है एजुकेशनल राइट का। क्या मेंशन है इसमें कि जो भी माइनॉरिटीज हैं, वेदर बेस्ड ऑन, चाहे आप रिलीजन के बेसिस पे माइनॉरिटी हो या भाषा के बेसिस पे आप माइनॉरिटी में आते हो, उनको राइट है कि वो क्या कर सकती है, to establish and administer educational institution of their choice. जो मैं अभी बता रही थी कि आप अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर सकते हैं, यहाँ आर्टिकल 30 में क्लियर कट ये बात मेंशन है। वहाँ पे वो क्या था कि वो अपना कल्चर को कंजर्व करके आगे उसको प्रमोट कर सकते हैं, यहाँ पे आप अपने इंस्टीट्यूशन स्टैब्लिश कर सकते हो। State shall not discriminate, state मतलब जो आपकी सरकार है वो डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी किसी भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में in respect of granting aid, अगर वो उनको कोई मदद दे रही है on the ground that it is under the management of minority. अगर कोई स्कूल किसी या एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन कोई माइनॉरिटी रन कर रही है, गवर्न कर रही है, तो जो सरकार है वो उनको ग्रांट जो एड्स दिए जाते हैं उसमें कोई भी इस बेसिस पे वो भेदभाव नहीं कर सकती है। क्लियर? चाहे वो भाषाई माइनॉरिटी से या रिलीजन की माइनॉरिटी को लेके किसी ने अगर अपना एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन ओपन किया हुआ है तो सरकार बाकी स्कूल्स में, बाकी इंस्टीट्यूशन में और उसमें भेदभाव नहीं कर सकती है। क्लियर? अब एक आर्टिकल 239 और है जो हम बात करेंगे। आर्टिकल 239 क्या कहता है? Each union territory has its own educational department. भाई ये यूनियन टेरिटरी की बात कर रहा है तो हम उसको भी इंक्लूड कर लेंगे because union territory is also part of our country ना। तो हर यूनियन टेरिटरी का अपना खुद का एजुकेशनल डिपार्टमेंट होना चाहिए और एजुकेशन जो यूनियन टेरिटरी में है वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है? आपकी केंद्रीय सरकार की, that is union और स्टेट गवर्नमेंट की। तो हमसे पूछा क्वेश्चन में यही गया है कि Constitutional Framework क्या है एजुकेशन को लेके, एजुकेशन को लेके आपका संविधान क्या बोलता है, तो हमें सब प्रेजेंट करना होगा विद the proper facts कि ये आर्टिकल ये बात करता है, ये चीज ये बात करती है। ठीक है, अब सीधा सीधा ये नहीं लिख सकते कि एजुकेशन कहता है प्रमोट करो, इक्वालिटी रखो, ये बहुत लेम आंसर हो जाएगा, बहुत ही मतलब कि बच्चे ने कभी कुछ पढ़ा ही नहीं है, ना वो कॉन्स्टिट्यूशन को जानता है, ना वो क्वेश्चन की जो नीड है उसको समझ पा रहा है। तो एक एमए के लेवल पे अगर मैं आंसर की बात करूँ तो that will be not be the answer. फिर आप ये नहीं कह सकते हो कि इग्नू नंबर ही नहीं देता है। प्रेजेंट करो जो क्वेश्चन मांग रहा है, प्रेजेंट करो और मेंशन करो कि that you are a student जो मास्टर परस्यू कर रहा है, then number भी बहुत प्यार से आपको मिलेंगे। अब आर्टिकल 51A, 51A जो होता है वो क्या होता है? 51A आपकी फंडामेंटल ड्यूटी है। ठीक है, 51A जो है आपकी फंडामेंटल ड्यूटी है। 29 की बात करी थी मैंने आपसे, आर्टिकल, आर्टिकल 30 की बात करी थी, आर्टिकल 21A की बात करी थी, ये थे फंडामेंटल राइट। आर्टिकल 45, 46 थे आपके डीपीएसपी। ठीक है, आर्टिकल 51A आपका क्या है? Article 51A is the फंडामेंटल ड्यूटी कि ये हर सिटीजन की ड्यूटी होनी चाहिए इंडिया के। अब सिटीजन की भी कुछ ड्यूटी बनती है, बार बार ये नहीं कि सरकार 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 की आप बात करो, आपकी भी कुछ ड्यूटी है जो 51 ए में मेंशन है। तो ये हर सिटीजन की ड्यूटी बनना ड्यूटी बनना बनती है जो कि पेरेंट या गार्जियन है किसी बच्चे के, कि वो अपने बच्चों को पढ़ाई से वंचित ना रखे, वो कोशिश करें कि सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स के जितने भी स्टूडेंट हैं उनको एजुकेशनल अपॉर्चुनिटी दी जाए। ठीक है, सरकार फ्री में दे रही है एजुकेशन तो अवेल करो यार। आप अब आप अवेल नहीं कर रहे हो, आप भेजना नहीं चाह रहे हो बच्चों को, तो ये भी तो प्रॉब्लम है। लेकिन हाँ, अगर कोई नहीं भेज रहा, आप कहो कि अब पेरेंट्स बच्चों को नहीं भेजते, उनसे जबरदस्ती काम करवाते हैं, चाइल्ड लेबर करवा रहे हैं, पैसे आ रहे हैं, तो भाई ये फंडामेंटल ड्यूटी है। और फंडामेंटल ड्यूटीज नॉन जस्टिशिएबल होती हैं। मीन्स अगर आप ये ड्यूटी फुलफिल नहीं कर रहे हो तो कोई आप पे ऐसे लीगल एक्शन नहीं ले सकता। They are non justiciable in nature. You can not be मतलब uh, इसके अगेंस्ट आप पे कोई केस या कोई लीगल एक्शन नहीं लिया जा सकता। तो इसलिए ये सिर्फ एक ड्यूटी बनती है, बोला जाता है आप ऐसा करके चलिए, ठीक है, आप नेशनल फ्लैग की रिस्पेक्ट करके चलिए, आप जो मॉन्यूमेंट हैं जो उनकी थोड़ी सी रिस्पेक्ट करके चलिए, इंडिया के कल्चर को प्रिजर्व करके चलिए। तो ऐसे बहुत सारी ड्यूटीज हैं जो एक सिटीजन को करनी चाहिए। क्लियर? तो इट इज अ ड्यूटी जिसमें एजुकेशन की बात की गई है। अब फंडामेंटल डीपीएसपी की बात करें तो आर्टिकल 36 से 51 तक डीपीएसपी ही होते हैं। 51 ए जो होता है वो आपकी क्या हो जाती है, फंडामेंटल ड्यूटी हो जाती है। यू कैन मेंशन लिख सकते हो आप इसे। अब अगर मैंने बोला डीपीएसपी को लेके अलग से क्वेश्चन आ गया, directive principle of state policy को लेके अलग से क्वेश्चन आ गया, तो आपको पहले मीनिंग बताना पड़ेगा ना। मैंने यहाँ पे लास्ट में ऐड करा है बिकॉज एक, एक, एक किसी ईयर में डीपीएसपी को लेके क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो आप इंट्रोडक्शन वाले पैराग्राफ के बाद आर्टिकल आपका जो 45, 46 आप लोग एक्सप्लेन करेंगे, उससे पहले आप क्या लिखेंगे कि ये प्रिंसिपल एम करते हैं सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस की। क्यों है ये डीपीएसपी क्यों बनाए जा रहे हैं? ताकि आपके में जो सोशल इकोनॉमिक जस्टिस और इक्वालिटी आ सके, उन पीपल को भी आ, मतलब सारे लोगों तक पहुंच सके और इंडिया को एक वेलफेयर स्टेट बना सके हम लोग। ठीक है, हर वीकर सेक्शन तक भी चीजें पहुंच सके, डेवलपमेंट हो सके, सोशल और इकोनॉमिक हर तरीके से अपलिफ्टमेंट हो सके। फिर आप थोड़ा सा फायदे भी बता सकते हो कि सोशल इकोनॉमिक अपलिफ्टमेंट के क्या फायदे हैं, बिकॉज आर्टिकल 45, 46 ही एक्सप्लेन करना है डीपीएसपी के केस में, ये सारे तो बताने नहीं है। बस आप एक लाइन में बता सकते हो कि ये ये फंडामेंटल राइट भी और ये फंडामेंटल ड्यूटी नाम लिख के, लेकिन इतना सब नहीं बता सकते अगर वो क्वेश्चन में डीपीएसपी पूछेगा। देन आप फिर आर्टिकल 21 ए को बहुत डिटेल में बताने बैठ जाओ, आ, ये 51 ए लिखने बैठ जाओ, ये नहीं करना है बिकॉज उसने सिर्फ डीपीएसपी पूछा है। डीपीएसपी का मीनिंग, डीपीएसपी क्या इंश्योर करते हैं, डीपीएसपी का क्या फायदा है एजुकेशन को लेके, वो बता के फिर आर्टिकल 45 एंड 46 एक्सप्लेन करना होगा। तो डीपीएसपी दिस प्रिंसिपल ये क्या एम करते हैं ये आ सके, प्लस ये नॉन जस्टिशिएबल होते हैं, means if one person do not fulfil it, अगर आपने फुलफिल नहीं किया तो you can not be sued, आप पे कोई लीगल एक्शन नहीं लिया जा सकता है। Is that clear? So I hope ये एजुकेशन का पूरा जो Constitutional Framework है समझ में आ गया होगा। एग्जाम में किसी भी तरीके से इसका क्वेश्चन आता है, be DPSP, be it fundamental right, be it whole Constitutional Framework, you will be able to write the answer. Still कुछ इस टॉपिक में डाउट रह गया तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो या फिर Education Hotspot के इंस्टाग्राम पेज पे मुझे मैसेज कर सकते हो। Again I am saying on the Instagram page, आप इंस्टाग्राम को फॉलो कर लो, इसके नोट्स टेलीग्राम पे मिल जाएंगे, फटाफट से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए।
एंड आज ही हमने टेलीग्राम पे वन थाउज़ेंड की फैमिली कंप्लीट की है। So thank you very much for being with me. बाकी नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दिए जाएँगे। Education Hotspot का जो इंस्टा पेज है, आप मुझे वहाँ पे पर्सनल अपना ऑडियो भेज के या क्वेश्चन लिख के या क्वेश्चन कहीं पे लिखा हुआ है इसकी पिक क्लिक करके वहाँ पे भी आप मुझे भेज सकते हैं। तो वहाँ पे भी मैं आपके क्वेश्चंस का जो भी सोल्यूशन होगा I try to solve that particular doubt. So that's all for this video. Thank you for watching.